कल अपने वेक्टर्स कॉम्प्रिहेंशन 23 तक डिस्कस कर चुके थे 24 से 42 ये वाला पोर्शन डिस्कस करना है अपने को, जिसमें कॉम्प्रिहेंशन टू डिस्कस हो चुके हैं, अगर मुझे सही याद है तो। सही याद है मुझे। तो उसको छोड़ के जो जो डाउट्स हैं वो लिख के भेजते चलो। ठीक है, रिजुल का है 35 तो 35 का जो कॉम्प्रिहेंशन है उसमें अपने को ए वेक्टर दिया हुआ है two i plus j plus two k और जो बी वेक्टर दिया हुआ है वो दिया हुआ है i minus j plus k. And non-zero vector c follows the relation a cross b cross c equal to a cross b cross c. तो ए और बी दिए हुए हैं, सी निकालना है पहले तो। अच्छा, एक पहले एक काम करो, 35 से पहले अगर किसी का 33 या 34 में भी डाउट है तो पहले वो बता दो, फिर वहीं से स्टार्ट कर लेते हैं। कॉम्प्रिहेंशन 3 के जो पहले दो क्वेश्चंस हैं 33, 34, अगर उसमें किसी का कोई डाउट है तो वो बता दो, वहीं से स्टार्ट कर लेंगे फिर। ठीक है, गीतांजलि कह रहा है 32। तो ये दिया हुआ है अपने को, पहले इस इक्वेशन को सोल्व कर लेते हैं। A cross B cross C को सोल्व करेंगे तो क्या आएगा, पहले ए का डॉट प्रोडक्ट होगा सी के साथ, टाइम्स आएगा बी वेक्टर माइनस, फिर बी का डॉट प्रोडक्ट होगा सी के साथ, ये मल्टीप्लाई होगा ए वेक्टर के साथ, इक्वल टू में आ जाएगा A dot C times B vector और माइनस में आएगा A dot B times C vector. ठीक है, यहां से हम देख सकते हैं ये तो कटेगा, माइनस से माइनस कटेगा, तो हमें पता चला कि B dot C into A vector जो है वो है A dot B into C vector. तो यहां से हम देखो क्या बता सकते हैं कि जो बी डॉट सी है और ए डॉट बी है वो दोनों कैसी क्वांटिटीज हैं, स्केलर क्वांटिटीज हैं। तो ए को एक स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई किया, सी वेक्टर को एक स्केलर नंबर से मल्टीप्लाई किया, दोनों बराबर आ गए। तो ऐसा तभी पॉसिबल है जब ए एंड सी दोनों क्या हो, कोलिनियर हो।
एक ही डायरेक्शन में हो, बस मैग्नीट्यूड का कुछ फ़र्क हो सकता है। तो इसका मतलब मुझे पता चला कि सी वेक्टर जो होगा, वो कुछ लेमडा ए वेक्टर टाइप का होगा। अब ए वेक्टर यहाँ पर हमें ऑलरेडी दिया हुआ है तो लेमडा ए कर देंगे तो क्या आ जाएगा? सी वेक्टर आ जाएगा। तो two lambda i cap plus lambda j cap plus two lambda k cap, ये आ गया। अब इसमें लेमडा की वैल्यू फाइंड करनी है अपने को तो इसको उठाकर पुट कर देंगे यहाँ पर, ठीक है, जो ये रिलेशन निकाल कर लेके आए हैं। तो अब बी डॉट सी करना है, बी डॉट सी करेंगे तो देखो क्या होगा, आई कैप यहाँ पर है टू लेमडा आई कैप, तो ये बन जाएगा टू लेमडा, माइनस वन और लेमडा मल्टीप्लाई होंगे तो माइनस लेमडा, वन और टू लेमडा मल्टीप्लाई होंगे तो टू लेमडा, इंटू में है ए वेक्टर जो कि है two i plus j plus two k equal to, अगर ए डॉट बी की बात करें तो वो आएगा टू माइनस वन और टू, और साथ में आएगा सी वेक्टर। सी वेक्टर क्या है? लेमडा टाइम्स ए वेक्टर। तो एक तरह से ए वेक्टर से ए वेक्टर कैंसिल कर सकते हो, वैसे वेक्टर से वेक्टर कैंसिल होता नहीं। कहने का मतलब मेरा ये है कि कोफिशिएंट्स बेसिकली बराबर कर रहे हैं दोनों जगह से। तो यहाँ से तो आ गया three lambda equal to three lambda. अच्छा ऐसा हो गया क्या? एक मिनट रुको, फिर कुछ कैलकुलेशन में गड़बड़ तो नहीं है ना? एक मिनट रुको। अच्छा ये पूछा है vector C may be given as. अच्छा गीतांजलि तूने थर्टी टू बोला था, मैं थर्टी थ्री से चालू हो गया। कोई बात नहीं, चलो जो भी हुआ अब तो ठीक है। अब इसमें तो पॉसिबल पूछा है, ठीक है, वो मैंने भी क्वेश्चन थोड़ा सा ये देखो, तो सी हमें पता चल गया लेमडा ए है, तो कोलिनियर होनी चाहिए। तो जो चार ऑप्शन दिए हुए हैं हम उन ऑप्शंस को ऑब्जर्व कर लेंगे। ऑप्शन में हमें दिख रहा है कि सिर्फ four i cap plus two j cap plus four k cap, सिर्फ ये इकलौता ऐसा वेक्टर आ रहा है जो ए के साथ कोलिनियर आ रहा है, क्योंकि ए को टू से मल्टीप्लाई करोगे तो ये वाला वेक्टर बन जाएगा। बाकी ऑप्शंस में कोई भी ऐसा वेक्टर नहीं है जो ए के साथ कोलिनियर हो। तो इनफाइनाइट पॉसिबल वैल्यूज आ सकती हैं सी की, उनमें से एक पॉसिबल वैल्यू ये है, ठीक है, इतना हुआ। अब ये तो हुआ अपने पास थर्टी थ्री। थर्टी फोर में पूछा हुआ वॉल्यूम ऑफ पैरेललोपाइप्ड, वो किसी का डाउट नहीं है, होगा तो डिस्कस कर लेंगे। बाकी इसके बाद जो ओरिजिनल डाउट था थर्टी फाइव, उसकी बात कर लेते हैं। तो थर्टी फाइव में हमें बोला हुआ है bisector of obtuse angle between B and C. तो बी वेक्टर पता है अपने को, सी वेक्टर पता है, इनमें जो ऑब्ट्यूस एंगल का बाइसेक्टर होगा उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो मान लो बी वेक्टर तो ऐसा आ गया i cap minus j cap plus k cap, सी वेक्टर यहाँ पर आएगा four i cap plus two j cap plus four k cap. अगर मैं बी डॉट सी करूँगा तो उससे क्या आएगा? Four minus two plus four. ये एक पॉजिटिव क्वांटिटी आ रही है। अगर B dot C positive quantity आए, इसका मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि इनके बीच में जो एंगल थीटा होगा, वो एक्यूट एंगल होगा। अगर ये नेगेटिव आ जाता तो हम क्या बोलते हैं? थीटा ऑब्ट्यूस है। ठीक है? अब इंटरनल एंगल एक्यूट है तो जो एक्सटर्नल एंगल बन रहा होगा इनके बीच में, वो एक्सटर्नल एंगल क्या बन रहा होगा? ऑब्ट्यूस बन रहा होगा। ये बात तय है। तो एक तरह से अगर ऑब्ट्यूस एंगल का बाइसेक्टर मांग रहे हैं तो इसका मतलब वो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर मांग रहे क्या होगा? तो एक्सटर्नल एंगल बाइसेक्टर हमें निकालना आता है, क्या करते हैं? पहले बी कैप लिखते हैं, जो बी वेक्टर है उसको यूनिट वेक्टर बना लेंगे, माइनस में कर देंगे सी कैप। हाँ भाई, किसका डाउट था ये? रिजुल भाई बता जल्दी से, अगर ये किया था और इससे नहीं आया तो तो फिर मैं आगे करके देखूँ। अगर ये इतना ही नहीं किया था कि एक्सटर्नल होगा इंटरनल होगा ये नहीं पता था तो फिर ट्राई कर लेना। जल्दी से बता। सर कर दो। ठीक है, बी कैप कितना होगा? बी कैप आ जाएगा अपने पास i cap minus j cap plus k cap upon में इसका magnitude root three minus C cap कितना होगा? Four i plus two j plus four k cap upon में आएगा इसका मैग्नीट्यूड सोलह और सोलह बत्तीस और चार छत्तीस, तो ये क्या आ जाएगा कितना? सिक्स आ जाएगा। आई कैप का कोफिशिएंट होगा one upon root three minus four upon six यानी two upon three i cap plus j cap का कोफिशिएंट कितना आएगा? सॉरी, जे कैप का कोफिशिएंट आ जाएगा अपने पास वन बाई रूट थ्री और दूसरी जगह से मिलेगा प्लस का वन बाई थ्री और जो के कैप है उसका कोफिशिएंट आ जाएगा one by root three minus two by three. ठीक है, कितना हो गया ये? Three minus two root three i cap minus three plus root three j cap और प्लस में आएगा three minus two root three k cap. मैंने डायरेक्ट ये लिख दिया, वो बेसिकली हमें डायरेक्शन से मतलब है, क्योंकि अगर मैं बाइसेक्टर की बात करूँ तो वो तो पूरा का पूरा एक वेक्टर आएगा, उसको कितना भी लंबा छोटा कर सकते हैं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा अपने को। तो किसी भी स्केलर क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर दें फर्क नहीं पड़ता। तो मैंने ये कर दिया। अब मैच करते हैं किसके साथ मैच कर रहे हैं नहीं कर रहा। अच्छा एक काम और कर लेते हैं, यहाँ पर इसको डिवाइड कर देते हैं ऑप्शन मैच करने के लिए माइनस रूट थ्री से। अगर मैं माइनस रूट थ्री से डिवाइड करूँ तो सोच के देख भाई क्या बनेगा, टू बनेगा। थ्री को माइनस रूट थ्री से डिवाइड करेंगे तो माइनस रूट थ्री इंटू में आई कैप, यहाँ पर माइनस रूट थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये बन जाएगा root three plus one j cap, और यहाँ पर माइनस रूट थ्री से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा two minus root three k cap. तो यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जो सी ऑप्शन है वो अपना मैच कर रहे हैं, तो वो आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग हमें काम करना पड़ा कि वो क्या मैग्नीट्यूड मांगना चाह रहे हैं। आया समझ?
किसी को डाउट है तो जल्दी से चैट में लिख के भेज दो। ठीक है थर्टी फोर किसी का डाउट है? बाद में मत बोलना, फिर वो साफ़ हो जाएगा या जो भी है अगले पेज पे चला जाऊँगा, फिर मुझे दोबारा करना पड़ेगा। थर्टी फोर है किसी का तो जल्दी से बता दो। नहीं है, ठीक है। और बताओ, और कौन सा डाउट बचा हुआ है वेक्टर में? अच्छा हाँ गीतांजलि का था थर्टी टू। देख भाई, इसमें तुझे बोला हुआ है कि एबीसी तीन नॉन कोलिनियर पॉइंट्स हैं और प्लेन एबीसी की इक्वेशन मांग रहा है ये। तो मान ले ये प्लेन है, इसमें तीनों पॉइंट हमारे लाई कर रहे हैं ए बी और सी। तो प्लेन की इक्वेशन निकालने का मतलब हम क्या बोलते हैं, हम एक जनरल पॉइंट मान लेते हैं आर, ठीक है। इसका पोजीशन वेक्टर क्या होगा, आर वेक्टर होगा। तो मुझे आर की पोजीशन के बारे में एक इक्वेशन निकालनी है। तो अगर तीन प्लेन में आ रहे हैं तो हम जानते हैं अगर मैं इनसे बनने वाले तीन वो लिख दूँ, वेक्टर्स लिख दूँ, जैसे आर ए वेक्टर लिख दिया, जैसे मान ले एक मान ले हमने लिख दिया ए बी वेक्टर, और एक मान ले हमने लिख दिया ए बी या बी जो भी वेक्टर होगा, और एक मान ले हमने लिख दिया सी बी वेक्टर। तो ये तीन वेक्टर जो होंगे वो कोप्लेनर वेक्टर्स होंगे। तो इनका जो स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट है वो कितना आना चाहिए, जीरो आना चाहिए। तो आर ए वाला कौन सा वेक्टर होगा, आर माइनस ए। मैं थोड़ा उल्टा लिख गया हूँ फिगर के हिसाब से, A minus R, A R vector ले लेंगे अपने, ठीक है, वो फर्क नहीं पड़ता, डायरेक्शन से कोई खास मतलब नहीं अपने को। डॉट प्रोडक्ट करेंगे इसका किसके साथ, A minus B cross B minus C. अब ये जो हमने तीन वेक्टर लिखे हैं, तीनों हमारे पास कोप्लेनर वेक्टर्स हैं, तो इनका एसटीपी जो है वो जीरो आना चाहिए। अगर इसको सोल्व करेंगे तो R vector minus A vector dot, पहले ए मल्टीप्लाई होगा बी के साथ, ए फिर मल्टीप्लाई होगा माइनस सी के साथ, उल्टा करके लिखेंगे तो सी क्रॉस ए आ जाएगा। फिर माइनस बी इंटू बी वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, कोलिनियर वेक्टर्स हैं। Minus B into minus C हो जाएगा अपने पास B cross C equal to zero. अब आर का डॉट प्रोडक्ट, क्योंकि यहाँ पर डॉट लगा हुआ है, आर का डॉट प्रोडक्ट होगा ए क्रॉस बी के साथ, तो वो बन जाएगा आर ए बी का एस टी पी। फिर आर का डॉट प्रोडक्ट होगा सी क्रॉस ए के साथ, तो आ जाएगा आर सी ए का एस टी पी। फिर आर का डॉट प्रोडक्ट होगा बी क्रॉस सी के साथ, तो आ जाएगा आर बी सी का एस टी पी। अब बात करते हैं ए की। ए का dot product A cross B के साथ करेंगे तो जीरो आएगा, ए का dot product C cross A के साथ भी जीरो आएगा, ए का डॉट प्रोडक्ट कर देंगे बी क्रॉस सी के साथ, तो माइनस ए बी सी इसका एस टी पी और ये हो जाएगा जीरो। अब अगर ऑप्शंस मैच करें तो जो बी ऑप्शन है या डी ऑप्शन है उसमें ऐसा काम हमें दिख रहा है R A B, R B C, R C A, लेकिन जो चौथा जो एस टी पी है उसमें दोनों का साइन प्लस प्लस है, हमारे वाला क्या आ रहा है, माइनस आ रहा है। तो एक काम करेंगे अपने, इसको हम कन्वर्ट करके लिख देंगे। अगर मैं इसका साइक्लिक ऑर्डर चेंज कर दूं, जैसे अभी तो साइक्लिक ऑर्डर क्या चल रहा है, ए बी सी चल रहा है इस तरीके से, अगर मैं इसका साइक्लिक ऑर्डर चेंज कर दूँ तो हमारे पास क्या होगा, एक माइनस का अंतर आ जाएगा। वो माइनस अगर बाहर लेकर आएँगे तो क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा प्लस का बी, या ऑप्शंस के हिसाब से देखें तो सी बी ए। पहले हम साइक्लिक जा रहे थे, मतलब सॉरी क्लॉकवाइज जा रहे थे, जब एंटी क्लॉकवाइज जाएँगे तो माइनस का अंतर माइनस माइनस प्लस, तो अपना जो बी ऑप्शन है वो करेक्ट हो जाएगा। बोलो भाई इसमें किसी को दिक्कत है तो हो गया ये। इसी कॉम्प्रीहेंशन के थर्टी या थर्टी वन में किसी का डाउट हो? कॉम्प्रीहेंशन थ्री के जो शुरू के दो सवाल हैं थर्टी टू के अलावा थर्टी और थर्टी वन, उसमें किसी का डाउट है? ठीक है। फिर आशिमा का है थर्टी नाइन, अगले पेज पे कर लेते हैं। थर्टी नाइन में हमें बोला हुआ है कि I is in centre of triangle A B C then, और आगे कुछ कुछ बातें करवा रखी हैं, तो ट्राइंगल बना लेते हैं फिगर सी। वैसे तो देखो अगर इसका आंसर बताना हो, हाँ वही बात, स्टेटमेंट वन में ही अपने को थोड़ा करना है, स्टेटमेंट टू तो हमें वैसे पता ही है। इसने कहा है कि इन सेंटर का जो पोजीशन वेक्टर होता है वो A plus B plus C upon three होता है, वो हम जानते हैं, गलत बात है, वो सेंट्रोइड का पोजीशन वेक्टर होता है। तो वैसे तो हम डायरेक्ट आंसर बता सकते हैं सी होगा, स्टेटमेंट टू इज फॉल्स। लेकिन अगर स्टेटमेंट वन को देखना ही चाहें तो ट्राइंगल ए बी सी यहाँ कहीं इसका इन सेंटर आएगा, तो ये आई ए यहाँ पर होगा आई बी, और ये वाला वेक्टर आ जाएगा अपने पास आई सी। तो जैसा हम एस ओ टी में नॉर्मली नोमेनक्लेचर लेते हैं वैसे ले रहा हूं मैं, ए के सामने वाली साइड को स्मॉल ए बोल रहा हूं, बार बार ना लिखना पड़े, बी के सामने वाली साइड स्मॉल बी, सी के सामने वाली साइड स्मॉल सी। एक बात का ध्यान रखना, यहाँ पर जो ए बी सी है वो जैसे अब ए का पोजीशन वेक्टर मैं क्या मानूँगा, ए वेक्टर, बी का पोजीशन वेक्टर मैं मानूँगा बी वेक्टर, सी का सी वेक्टर। तो मैं बिल्कुल भी ये नहीं करना चाह रहा कि आ, ये अपने पास इनके मैग्नीट्यूड्स हैं ए बी सी, कोई लेना देना नहीं है। ए जो है एक्चुअली बी माइनस सी का मैग्नीट्यूड है, बी सी जो साइड है, तो उसमें कंफ्यूज मत होना। तो सबसे पहले लिखा हुआ है इसने बी सी का, बी सी वेक्टर का मोड, बी सी वेक्टर का मोड मतलब इस साइड की लेंथ ए। फिर इसने कहा है आई ए वेक्टर साथ में, तो आई को मान लेते हैं आर, इसका पोजीशन वेक्टर, तो ये आ जाएगा आर माइनस ए वेक्टर। और प्लस में है सी ए वेक्टर का मैग्नीट्यूड, सी ए वेक्टर का मतलब ये जो साइड बी है उसकी बात कर रहे हैं, मल्टीप्लाई में है आई बी, आई बी का मतलब कितना होगा आर माइनस बी वेक्टर।
और प्लस में है ए बी वेक्टर जो कि सी है, और आई सी वेक्टर का मतलब हो जाएगा, मैंने थोड़ा उल्टा लिख दिया, पर, पर पंगा नहीं पड़ेगा, चलो आर माइनस सी। एक मैं गलती बता दूं जो मैंने अभी करी है, यहाँ पर इसने आई ए वेक्टर लिखा था तो कायदे से मुझे लिखना चाहिए था ए माइनस आर वेक्टर, वो मैंने गड़बड़ कर दी, लेकिन वो माइनस का फर्क है, अपने को जीरो के इक्वल प्रूव करना है। अगर ये जीरो है तो माइनस से मल्टीप्लाई करके भी जीरो ही आएगा, फर्क नहीं पड़ेगा। अब अगर इन सेंटर की बात करें, इन सेंटर के कोऑर्डिनेट्स या पोजीशन वेक्टर निकालने का तरीका अपने को पता है क्या होता है, आर कि ए को मल्टीप्लाई करेंगे, साइड को मल्टीप्लाई करेंगे सामने वाले वर्टेक्स के पोजीशन वेक्टर से, तो ए इंटू ए वेक्टर। इसी तरीके से आएगा B into B vector, plus में आएगा C into C vector, upon में आ जाएगा A plus B plus C. तो आर वेक्टर अपने को पता है, इसकी वैल्यू उठाकर हम पुट कर सकते हैं यहाँ पर। जैसे अगर सिर्फ पहले वाले हिस्से को सोल्व करें तो A into R minus A, ये कितना होगा, ए इंटू, जब आर में से ए वेक्टर सब्ट्रैक्ट करेंगे तो देखो क्या होगा, A A vector plus B into B vector plus C into C vector upon A plus B plus C. इसमें से सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं ए वेक्टर, तो ए ए वेक्टर वो तो कैंसिल हो जाएगा, सिर्फ क्या बचेगा यहां पर, बचेगा अपने पास B B vector plus C C vector minus B into A vector minus C into A vector, ये आ जाएगा। अपॉन में आएगा A plus B plus C, वो तो तीनों नंबर में आएगा, इनको ऐड करके देख लेना, होपफुली जीरो आ ही जाएगा। कर लोगे, एक तरीका तो ये है। A plus B plus C, तो अब ऐसी बाकी दोनों हिस्सों को सोल्व करेंगे, बी आर माइनस बी और C R minus C. A plus B plus C तो सबके अपॉन में आने वाला है। अब यहां से ये भी हम देख सकते हैं कि जैसे यहां पर मिल रहा है A B B vector, A C C vector, दूसरी बार करेंगे तो माइनस का ए बी बी वेक्टर वो आ जाएगा, वो कटते चलेंगे। दूसरा तरीका कोई सोचने दो, अगर दिमाग में आएगा तो वो कर लेंगे, नहीं तो ये तो है ही अपने पास।
साक्षी कह रही है कि अगर इन सेंटर को ओरिजिन मान लें तो शायद इजी हो जाए। नहीं, वो इजी तो नहीं होगा उससे, मतलब मान नहीं सकते एक्चुअली, क्योंकि अगर मैं इन सेंटर को ओरिजिन मान रहा हूँ तो मैं ये एज्यूम करके चल रहा हूँ कि जो ये नंबर है वो जीरो है, ये आर वाला, तो वो थोड़ा ज़्यादा मानना हो जाएगा और फिर उसको, इसको भी फिर इक्वेशन को बाद में यूज़ करना पड़ेगा। अब तो क्या है, थोड़ा फिर भी डायरेक्ट कटने वाले हैं सब कुछ, लेकिन अगर हम ये मान के चलेंगे तो शायद करके देख लेना, हो सकता है कि आसान हो भी जाए, लेकिन ऊपर ऊपर से देखने में तो ये लग रहा है कि नहीं मानना चाहिए और कॉम्प्लिकेटेड हो सकता है। बाकी ज्योमेट्री का यूज़ करके देख लेते हैं अगर कुछ हो तो। ठीक है, फिर एक बार तो यही कर लो, बाकी अगर कुछ मिलता है तो नेक्स्ट क्लास में बता दूंगा, अगर कुछ और दिमाग में आएगा तो। ज्योमेट्री लग नहीं रही क्योंकि सेंट्रोइड की तो कुछ प्रॉपर्टीज होती हैं, क्योंकि सेंट्रोइड की डेफिनेशन यही होती है कि पोजीशन वेक्टर्स का सम जीरो आना चाहिए। अगर यहाँ पर जी होता तो जी ए, जी बी, जी सी तीनों का सम जीरो होता। सरकम सेंटर होता तब भी शायद कुछ ना कुछ कर लेते, क्योंकि फिर ये कोड्स बन जाती। चलो फिलहाल तो एक बार यही है, बाकी कुछ मिलेगा तो बताऊंगा। और बताओ कौन सा है? कॉम्प्रिहे-, ये कॉम्प्रिहेंशन वाले सेक्शन में कोई डाउट बच रहा हो किसी का? चलें फिर थ्री डी पे चलें, अगर नहीं है तो। साक्षी कह रही है थर्टी सेवन का स्टेटमेंट वन। इसमें हमें बोला हुआ है एबीसी यूनिट वेक्टर्स हैं such that A plus five B plus three C equal to हमें है जीरो। और हमें बोला हुआ है कि स्टेटमेंट जो बोल रहा है वो ये बोल रहा है कि A dot B cross C जो होगा वो हमारे पास होगा B dot A plus C, ऐसा सा कुछ बोल रहा है। अगर A plus five B plus three C zero आ रहा है तो मैं कह सकता हूं कि एक ट्राइंगल की साइड्स को रिप्रेजेंट कर रहे होंगे, है ना। तो उस ट्राइंगल में एक तो होगा ए वेक्टर, दूसरा होगा फाइव बी वेक्टर, सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं, तीसरा होगा थ्री सी वेक्टर। ये तो पॉसिबल ही नहीं है। एक मिनट रुको, देखो भाई, मैं अपनी सोच बता देता हूँ, जहाँ तक मुझे लग रहा है ये पॉसिबल ही नहीं है, सवाल करने को कर भी लेंगे अगर मत्था मारेंगे तो थोड़ा सा। नहीं तो ये है कि अगर ए बी सी यहाँ पर इस तरीके से अगर आ रहे हैं तो मैं कह सकता हूँ कि ये जो वेक्टर्स हैं तीनों के तीनों, ये हमारे पास लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर्स हैं। क्योंकि एक लीनियर इक्वेशन हम बनाकर लिख सकते हैं और इनके जो कोफिशिएंट्स हैं वो सारे साइमल्टेनियसली ज़ीरो नहीं आ रहे। ठीक है? अब अगर ये लीनियरली डिपेंडेंट वेक्टर्स हैं और इस तरीके से तीन वेक्टर्स का सम ज़ीरो आ जाए तो तीन वेक्टर्स का सम ज़ीरो आने के दो पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं हमारे पास। पहली पॉसिबिलिटी तो ये होती है कि ये तीनों वेक्टर्स कोलिनियर हो जाए। जैसे मान लो ए वेक्टर तो ये आ गया, ठीक है, और इसी के साथ थोड़ा साफ़ कर देता हूँ एक मिनट रुको। जैसे मान लो ए वेक्टर तो ये आ गया, और मान लो इसके बाद मान लो थ्री सी वेक्टर ये आ गया, और अपोजिट डायरेक्शन में फाइव बी वेक्टर इस तरीके से आ जाता, और तीनों का सम ज़ीरो बोल देते, ठीक है। लेकिन ऐसा हो नहीं सकता क्योंकि अगर मान लो इस तरीके से कर भी लो कि ए वेक्टर को यहाँ पर रख दिया, थ्री सी वेक्टर को यहाँ पर रख दिया, फाइव बी वेक्टर को यहाँ रख दिया, सब यूनिट वेक्टर है। अगर सब यूनिट वेक्टर है तो इस तरफ़ का जो मैग्नीट्यूड है राइट साइड का वो चार आएगा, लेफ़्ट हैंड साइड का मैग्नीट्यूड पाँच आएगा। तो ऐसा तो पॉसिबल नहीं है कि इनका सम ज़ीरो आ सके। दूसरी जो पॉसिबिलिटी बनती है वो ये बनती है कि ये ट्राइंगल के पार्ट्स हो, ट्राइंगल की साइड्स हो। अब ट्राइंगल की साइड्स हैं तो इसका मैग्नीट्यूड थ्री है क्योंकि यूनिट वेक्टर है, इसका फाइव और इसका वन। तो यहाँ पर दो साइड्स का अगर सम भी कर दें तो वो तीसरी साइड से छोटा आ रहा है, सबसे बड़ी साइड बाकी दो साइड के सम से बड़ी आ रही है। तो इसका मतलब मेरे हिसाब से तो भाई पॉसिबल नहीं होना चाहिए। तो स्टेटमेंट वन करेक्ट या इनकरेक्ट तो छोड़ो, ट्रू फॉल्स तो छोड़ो, जो इसने कंडीशन लेकर चल रहा है, जो बेसिक कंडीशन दे रहा है, जो हमें माननी होती है कि हाँ सही है, वो तो इन्फॉर्मेशन दे रहा है, वो इन्फॉर्मेशन ही गलत दे रहा है हमें। ठीक है, तो स्टेटमेंट वन की इंफॉर्मेशन ही फॉल्स है, तो वही मार्क करना पड़ेगा फिर अपने को। साक्षी ने लिखा है sum of two sides greater than third तो नहीं हुआ, मतलब हो ही रहे ना, दो साइड का सम तीसरी से बड़ा ही तो आ रहा है। मतलब साक्षी सहमत है मेरे से या क्या तो कुछ और लिख रही है? मीत ने कहा है सर कोलिनियर वाला केस में गड़बड़ किया। कोलिनियर वाले केस में गड़बड़ ये है कि वही जैसे कोलिनियर अगर कर भी दिया, अगर एबीसी की डायरेक्शन नहीं पता हमें, इनके मैग्नीट्यूड तो पता ही है, जैसे ए का जो मैग्नीट्यूड है वो वन है, जो फाइव बी है उसका मैग्नीट्यूड फाइव है और जो थ्री सी है उसका मैग्नीट्यूड थ्री है। अब वन फाइव थ्री इनकी डायरेक्शन हमें डिसाइड करनी है। तो अगर मैं सबसे बड़े वाले वेक्टर को मान ली ये डायरेक्शन दे दूँ फाइव बी, तो इसका मैग्नीट्यूड तो आ गया फाइव। अब मुझे अगर इनका तीनों का सम जीरो करना है तो मुझे बाकी के दो वेक्टर्स जो छोटे वाले वेक्टर्स हैं उनको एक ही तरफ करना पड़ेगा और अपोजिट साइड करना पड़ेगा, ताकि एक दूसरे को बैलेंस करके वो जीरो बना दें। और अगर मैं एक तरफ कर भी दूँ ए और थ्री सी को, तो दोनों कोलिनियर वेक्टर्स हैं, इसका मैग्नीट्यूड वन, इसका मैग्नीट्यूड थ्री, ऐड करने पर भी फोर आ रहा है, तो इस तरफ फोर आएगा, इस तरफ फाइव आएगा, सम जीरो नहीं आ रहा। तो मतलब वही कहना चाह रहा हूँ कि अगर ऐसी बात कर भी दें तो वो सम ना तो कोलिनियर के केस में जीरो आ सकता है, ना ही ट्राइंगल के केस में जीरो आ सकता है। बाकी जो मुझे लग रहा है, और ये मैं तुक्का सा मार रहा हूँ फिलहाल क्योंकि मुझे भी पता नहीं है क्या करवाना चाह रहे हैं, लेकिन जो मुझे लग रही है इसकी भावनाएं वो ये हैं कि ए बी सी हमारे पास क्या है, यूनिट वेक्टर इस तरीके से है, तो A dot B cross C जो होगा वो शायद यही जीरो लेकर चल रहा होगा, हालांकि उसमें भी गड़बड़ है, जीरो नहीं लेना चाहिए क्योंकि हमें ओरिजिन नहीं पता किसमें कहां पर क्या आ रहा है, और इसने ये कहीं से प्रूव कर दिया होगा कि ये नॉट इक्वल टू जीरो है, तो बिना ये सब कुछ सोचे इसने सोल्व करना चालू कर दिया होगा, लेकिन क्वेश्चन के जो प्रेमिस है वो गलत है। ठीक है, तो इसको फिर इग्नोर करो। और बताओ भाई कौन सा रह गया किसी का? रिजुल कह रहे हैं फोर्टी टू, फोर्टी टू में भाई कौन सा? पूरा मैच द कॉलम तो नहीं होगा। फोर्टी टू का C part, twice of the area of parallelogram constructed on the vectors A equal to P plus 2q, 2q and B equal to 2p plus Q. फिर P and Q are unit vectors containing an angle of 30 degree. इनके बीच में एंगल है 30 डिग्री। पहले तो इन साइड से बनने वाले एरिया का पैरेललोग्राम, बनने वाले पैरेललोग्राम का एरिया निकालते हैं, तो कितना होगा, इन दोनों वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट कर देंगे ए क्रॉस बी। जब ए क्रॉस बी करेंगे तो पी का क्रॉस प्रोडक्ट आएगा टू पी के साथ, वो तो जीरो है। फिर पी का क्रॉस प्रोडक्ट आएगा क्यू के साथ, फिर टू क्यू का आएगा टू पी के साथ, तो वो हो जाएगा four times Q cross P. Two Q का क्यू के साथ करेंगे तो जीरो आ जाएगा, इसका मोड लेना पड़ेगा अपने को। अब ये पी क्रॉस क्यू है, ये क्यू क्रॉस पी है, तो अगर इसको उल्टा करेंगे तो माइनस का फोर आ जाएगा, माइनस फोर और प्लस वन मिलके ये बन जाएगा three times P cross Q. और इसकी जो एरिया है वो निकालना है अपने को, क्या हो जाएगा थ्री, पी का मैग्नीट्यूड, क्यू का मैग्नीट्यूड, इनके बीच में जो एंगल है उसका साइन थीटा। पी और क्यू हमें दिए हुए हैं यूनिट वेक्टर्स, तो पी का मैग्नीट्यूड वन है, क्यू का वन है, साइन थीटा कितना हो जाएगा यहाँ से sine thirty degree one by two, तो एरिया आ गया थ्री बाई टू। हमसे पूछा हुआ है कि एरिया का ट्वाइस बताओ कितना होगा, तो थ्री आ जाएगा।
हाँ भाई, जिसका डाउट था रिजल बोल भाई, इसमें कोई दिक्कत है तो। ठीक है। 42 के किसी और पार्ट में किसी का डाउट हो, अगले सवाल से पहले। 41 का सी करते हैं अभी, लेकिन 42 में नहीं रहना ना किसी का डाउट। ठीक है, आशिमा कह रही है 41 का सी। इसमें लिखा हुआ है let A B C be three non zero vectors such that A plus B plus C equal to zero. तो जरूरत पड़ेगी नहीं पड़ेगी देखते हैं बाकी, लेकिन इतना बता सकते हैं कि इन तीनों का सम अगर जीरो आ रहा है तो ये एक ट्राइंगल क्रिएट कर रहे होंगे। इसके बाद हमें बोला हुआ है lambda times B cross A plus B cross C plus C cross A equal to zero, null vector, then lambda is equal to. तो एक काम करते हैं, ट्राइंगल बना ही लेते हैं अपना। ये हमारे पास ट्राइंगल होगा, यहाँ पर ए वेक्टर इस तरीके से डायरेक्शन मान लेते हैं, बी वेक्टर की डायरेक्शन ये मान लेते हैं, तो सी वेक्टर की डायरेक्शन ऑटोमेटिकली ये आ जाएगी। अब हमें पता है अगर हम दो वेक्टर्स का क्रॉस प्रोडक्ट करते हैं तो वो क्या देता है, हमें ट्राइंगल का एरिया देगा। ये भी एरिया देगा, ये भी देगा और ये भी देगा, लेकिन इनकी डायरेक्शन अलग-अलग हो सकती है, वो डायरेक्शन देखनी पड़ेगी। अगर मैं बी क्रॉस ए की बात करूं तो बी क्रॉस ए की जो डायरेक्शन है वो हमारे पास प्लेन के बाहर आ रही है। अगर मैं बी क्रॉस सी की बात करूं, एक मिनट रुको, सॉरी, बी क्रॉस ए की जो है वो अंदर की तरफ आ रही है। अगर मैं बी क्रॉस सी की बात करूं तो इसकी डायरेक्शन बाहर की तरफ आ रही है, और अगर सी क्रॉस ए की बात करें तो इसकी डायरेक्शन भी बाहर की तरफ आ रही है। तो इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लो इस प्लेन के जो परपेंडिकुलर, और डायरेक्शन क्या होती है इसके प्लेन के परपेंडिकुलर होती है, तो मुझे नहीं पता प्लेन की जो डायरेक्शन है, जो नॉर्मल वेक्टर है वो क्या है, हमने मान लिया एन कैप है। तो अगर मैं इसको सोल्व करूंगा तो लेमडा आएगा, बी क्रॉस ए से हमें क्या मिलेगा, ट्राइंगल का एरिया मिलेगा, ये तो मैग्नीट्यूड हुआ। अगर मैंने बाहर की तरफ एन कैप माना है तो बी क्रॉस ए की डायरेक्शन अंदर की तरफ है, तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा, माइनस का एन कैप। ये समझ में आया। प्लस बी क्रॉस सी जो आएगा वो कितना आएगा, एरिया ही आएगा, मैग्नीट्यूड तो उसका, और उसकी डायरेक्शन बाहर की तरफ है तो एन कैप डायरेक्शन दे दी। सी क्रॉस ए की बात करें तो कितना आ जाएगा, एरिया ही आएगा और डायरेक्शन एन कैप होगी, इक्वल टू आएगा नल वेक्टर। तो यहां से हम देख सकते हैं कि अगर इस वाली टर्म को उधर शिफ्ट करें तो ये आ जाएगा lambda times A n cap vector equal to two A n cap. अगर कंपेयर करें तो लेमडा की वैल्यू आ जाएगी टू।
ये आंसर है। या फिर हम अगर इतना मतलब यहाँ से अगर ना लिखना चाहें इतना अजीब सा, तो हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि इसका एरिया जो आएगा, यहाँ से जो एरिया आएगा वो बाहर की तरफ आएगा, यहाँ से जो एरिया आएगा वो भी बाहर की तरफ से आएगा। तो दो एरिया आ रहे हैं जो बाहर की तरफ आ रहे हैं, ये इकलौता ऐसा एरिया जो अंदर की तरफ आ रहा है, सम जीरो चाहिए, तो दो बाहर की तरफ तो दो अंदर की तरफ होनी चाहिए, दो अंदर की तरफ तो लेमडा कितना आ जाएगा, माइनस टू, सॉरी हाँ टू, तब जाकर दोनों का बैलेंस करके जीरो वेक्टर आएगा। हाँ एक मैंने सॉरी हाँ मेरी गड़बड़ है, B cross A B cross C C cross A से एरिया डबल आना चाहिए, सही करें गीतांजलि, डबल कर लेना, वो हालांकि फर्क नहीं पड़ेगा एंड में। पैरेललोग्राम में सिंपल लिखते हैं, ट्राइंगल के टाइम्स हाफ करते हैं तो एरिया का डबल आ जाएगा। आंसर यही होगा लेमडा इक्वल टू टू। ठीक है, फोर्टी वन में और किसी का कोई डाउट है किसी ऑप्शन में, जल्दी से बताओ, नहीं तो थ्री डी चालू करें फिर आज। कोई भी डाउट बच रहा हो वेक्टर में? उम्मीद कह रहे हैं सर ये जो छोटा वे आपने बताया ये तो तब होगा ना सिर्फ व्हेन इनके मैग्नीट्यूड्स इक्वल हों, हो रहे हो, क्रॉस के सम के डब्ल्यू, के डब्ल्यू का मतलब मुझे पता नहीं, तो बेटा मैग्नीट्यूड तो बराबर है ही ना। अगर तू बी क्रॉस ए कह रहे, बी क्रॉस सी कह रहे, सी क्रॉस ए कह रहे, तो ये सभी अगर दो किन्हीं भी दो साइड्स को अगर मल्टीप्लाई करें, ट्राइंगल की साइड्स है ना ये, वैसे तो अगर रैंडम तीन वेक्टर होते ए बी सी, कहीं पर भी कुछ भी रैंडम है तो तो हम कुछ बता ही नहीं सकते थे इनके बारे में, मैग्नीट्यूड बिल्कुल अलग अलग आ सकते थे। लेकिन ये ट्राइंगल की साइड्स हैं, वो कैसे पता चला, तीनों का सम जीरो है। तो अगर मैं ट्राइंगल की किन्हीं भी दो साइड्स का क्रॉस प्रोडक्ट करूंगा तो वो एरिया ही देता है मुझे, वेक्टर एरिया दे देता है। तो मैं अब बी क्रॉस ए करेंगे तब भी एरिया आना है, बी क्रॉस सी करेंगे तब भी एरिया आना है, और सी क्रॉस ए करेंगे तब भी एरिया आना है। तो एरिया तो अलग अलग नहीं होगा ना, एक ट्राइंगल का तो यूनिक होगा। और अगर ऐसा कुछ होता तो तेरी बात बिल्कुल सही होती कि ट्राइंगल बन नहीं रहा, अब हमें कैसे पता कि जितना ए क्रॉस बी आएगा उतना ही बी क्रॉस सी आएगा, नहीं पता हमें। तो इसको देने का पर्पस यही था। अगर ये वो ये वाली इंफॉर्मेशन गायब कर दे तो हम क्वेश्चन ही नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो वेक्टर मेरी तरफ से पूरा हो गया, तुम्हारी तरफ से भी पूरा हो ही गया। अब चालू करते हैं थ्री डी। थ्री डी में मैंने बोला था जेईई मेंस ऑब्जेक्टिव से स्टार्ट करेंगे, वही जैसे हमेशा करते आए हैं। हमेशा तो क्या मतलब पिछले दो चैप्टर से तो।
इसमें वही पेज वाइज करेंगे ताकि वन टू इलेवन में जिसका कोई डाउट है तो वो बता दो। सार्थक का है fifth question. A line makes the same angle theta with each of the x-axis and z-axis. If the angle beta which it makes with y-axis is such that sin square beta equal to 3 sin square theta. तो x axis के साथ एंगल है थीटा, y axis के साथ एंगल है बीटा और z axis के साथ एंगल है थीटा। तो एक तरह से डायरेक्शन एंगल्स की बात हो रही है यहाँ पर। अगर हमारे पास डायरेक्शन एंगल्स हों अल्फा बीटा गामा, तो हम जानते हैं इनके सभी कोस्केयर्स का जो सम है, cos square alpha, cos square beta, cos square gamma, उनका सम वन आता है। अगर मैं साइन की बात करूं तो sine square theta plus sine square beta plus sine square theta, ये कितना आता है, टू आता है। तो अपने को साथ में ये भी बोला हुआ है कि साइन स्क्वायर बीटा जो है वो थ्री साइन स्क्वायर थीटा के बराबर है। तो ये वैल्यू उठाकर यहाँ पर पुट कर देंगे, sine square beta three sine square theta, sine square theta sine square theta, तो ये हो जाएगा five sine square, five sine square theta equal to two. तो साइन थीटा की वैल्यू आ जाएगी plus minus root two upon five. अब पूछा क्या है अपने से, कोस स्क्वायर थीटा। तो sine square theta two upon five है तो कोस स्क्वायर थीटा होगा one minus two upon five यानी थ्री अपॉन फाइव। तो यहाँ पर आंसर आ जाएगा सी ऑप्शन। किसी को दिक्कत हो लिख के भेज देना, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, दोबारा आ जाएंगे अगर किसी को दिक्कत होगी। साक्षी ने लिखा है टेंथ में इक्वेशन ऑफ द लाइन निकालने के अलावा कोई तरीका, तो non zero value of a for which the lines are coplanar है, पर वो अब मुझे नहीं पता, करके देख लेना छोटा पड़ेगा या नहीं पड़ेगा। जैसे एल वन लाइन के लिए हमें क्या दिया हुआ है कि two x minus y plus three z plus four equal to zero और साथ में a x plus y minus z plus two equal to zero, ठीक है। और एल टू जो लाइन है उसके लिए हमें दिया हुआ है x minus three y plus z equal to zero और x plus two y plus z plus one equal to zero, ऐसा सा कुछ हमें दिया हुआ है। तो एल वन लाइन जो आ रही है वो इन दोनों प्लेन की एक तरह से इंटरसेक्शन लाइन होंगी, दो प्लेन होंगे ऐसे ऐसे, और इनकी जो लाइन ऑफ इंटरसेक्शन होगी ये होगी हमारे पास एल वन। तो मैं काम करता हूँ, इस प्लेन को पी वन बोल देता हूँ, इस प्लेन को पी टू बोल देता हूँ। इसी तरीके से एल टू क्या होगी, इन दोनों प्लेन्स की लाइन ऑफ इंटरसेक्शन होगी, तो इस प्लेन को पी थ्री बोल देते हैं, इस प्लेन को पी फोर बोल देते हैं। अब मान लो मैं ये कहूं कि एल वन लाइन से पास करने वाला प्लेन क्या होगा, तो वो होगा P one plus lambda P two, ये होगा।
अगर इसी तरीके से मैं P3 plus P3 plus K P4 equal to zero लिख दूँ तो मैं कह सकता हूँ कि this plane will pass through L2 family of planes. ठीक है। अब अगर L1 और L2 line एक ही प्लेन में आ रही है, इसने ये बोला ना कि L1 L2 coplanar है, तो अगर L1 L2 एक ही प्लेन में होंगी तो इसका मतलब ऐसा एक प्लेन जरूर है जो दोनों से पास कर रहे हैं। तो अगर मैं इस प्लेन की बात करूं पी प्लेन की, तो पी प्लेन ऐसे है जो L1 L2 दोनों से पास कर रहे हैं, तो P की इक्वेशन इसको सेटिस्फाई करेगी फैमिली ऑफ प्लेन्स को, क्योंकि L1 से पास करना है। P की इक्वेशन इसको भी सेटिस्फाई करेगी क्योंकि L2 से पास करना है। मतलब P particular plane की बात करें तो ये इक्वेशन और ये वाली इक्वेशन दोनों क्या होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए, इन दोनों में कोई अंतर नहीं होना चाहिए। तो P1 plus lambda P2 equal to zero और P3 plus K P4 equal to zero, इनको लिखने के बाद इनके कोफिशिएंट्स को कंपेयर करवा देंगे x y z और कांस्टेंट टर्म, वहां से जो इक्वेशंस बनेंगी उनको सोल्व करके ए आ जाएगा। तो सोचने के लिए तो तरीका है, लेकिन प्रैक्टिकली मेरे हिसाब से थोड़ा बड़ा जाएगा, क्योंकि अगर लाइंस की इक्वेशन निकालें तो फिर भी थोड़ा आसान है, एटलीस्ट एक वेरिएबल चल रहा है, एक अननोन चल रहा है। और मेरे वाला तरीका करेंगे तो लेमडा भी आ गया, के भी आ गया, ए भी आ गया। हो सकता है आसान हो जाए, वो मैं कह नहीं सकता, करके देख लेना एक बार अगर क्यूरियोसिटी हो थोड़ी। बाकी और तो इसके अलावा कोई तरीका नहीं होगा। और तरीका एक मिनट रुको, या फिर मैं सोचने दो, दो मिनट। तरीके वही हैं लेकिन बड़े ही जाएंगे वो। फिर एक तरीका ये हो सकता है कि L2 पर लाई करने वाले दो पॉइंट निकाल लें, जैसे पहले Z को जीरो पुट कर दिया, वहां से L2 का एक पॉइंट आ जाएगा सोल्व करके, फिर Z को वन पुट कर दिया, वहां से L2 का एक पॉइंट आ जाएगा, दो पॉइंट आ गए। ऐसे ही L1 के लिए ऊपर वाले दो प्लेन में Z को जीरो पुट करके सोल्व कर लिया तो वहां से L1 का एक पॉइंट आ जाएगा, तीन पॉइंट आ जाएंगे, उनसे बनने वाले वेक्टर्स का चार पॉइंट चाहिए होंगे, तो चार पॉइंट से जो STP बनेगा वो जीरो कर देंगे, वहां से आ सकते हैं, लेकिन लेंदी तो होगा। ठीक है, लेंदी तो जाएगा ये। और बताओ, चलो वन टू इलेवन में कोई डाउट हो? हो गए एक से ग्यारह सबके? हाँ ना कुछ?
सार्थक कह रहे eighth. Equation of the angle bisector of the angle between the lines x minus one upon one equal to y minus two upon one, z minus three upon one. और दूसरी लाइन दी हुई है x minus one upon one, y minus two upon one और z minus three upon minus one. तो कुछ नहीं, इसने अपना काम तो बहुत आसान करके दे दिया, क्योंकि ये दो लाइन है अपने पास L one L two, vector की फॉर्म में तो नहीं बनाए, ये लाइन एल वन है मान लो, ये लाइन एल टू है, तो हमें पता है इनका जो एंगल बाइसेक्टर होगा वो इनके पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन से पास करेगा। तो नॉर्मली तो हमें पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालना पड़ जाता है, लेकिन यहाँ से हम डायरेक्ट देख के बता सकते हैं कि पहली लाइन वन टू थ्री से पास कर रही है, सेकंड लाइन भी वन टू थ्री से पास कर रही है, तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो वन टू थ्री ही होगा, ये हम बता सकते हैं, वो सोल्व करने की जरूरत नहीं पड़ी। तो हमारा जो एंगल बाइसेक्टर आएगा वो भी वन टू थ्री से पास करेगा करेगा बस इसकी डायरेक्शन चाहिए, डायरेक्शन चाहिए तो उसमें सिर्फ वेक्टर्स का रोल आएगा। जैसे एल वन जो लाइन है उसकी डायरेक्शन है अपने पास i plus j plus k, जो एल टू लाइन है उसकी डायरेक्शन है i plus j minus two k, ठीक है। तो सिर्फ डायरेक्शन से मतलब अगर वेक्टर्स दिए हो और उनके एंगल बाइसेक्टर्स निकालने हो तो हम क्या करते हैं, पहले दोनों वेक्टर्स का मैग्नीट्यूड बराबर करते हैं। नॉर्मली वन करते हैं, लेकिन वन करना जरूरी नहीं है, कोई रूल नहीं है। तो ऑलरेडी इन दोनों वेक्टर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो बराबर है, अब बराबर है, तो इन दोनों को ऐड कर देंगे तो हमारे पास एंगल बाइसेक्टर की डायरेक्शन आ जाएगी। कितनी आ जाएगी, two i plus two j. दूसरा तरीका ये भी हो सकता है कि हम माइनस कर दें अगर एक्सटर्नल वाला निकालना हो, ठीक है। हालाँकि लाइंस में इंटरनल एक्सटर्नल का कोई पंगा नहीं होता, ऑब्ट्यूस एक्यूट का पंगा होता है, लेकिन अगर वेक्टर्स की नजरों से देखें तो माइनस करेंगे तो क्या आ जाएगा, i minus i zero, j minus j zero, तो ये आ जाएगा टू के। तो डायरेक्शन आ चुकी है, पॉइंट हमारे पास पहले से है वन टू थ्री, तो एक पॉसिबिलिटी तो ये हो सकती है x minus one, y minus two, z minus three, इसके अपॉन में कितना आएगा, टू आएगा, इसके अपॉन में टू आएगा, इसके अपॉन में जीरो आएगा और इक्वल टू लेमडा। दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है x minus one, y minus two, z minus three equal to lambda. इनकी डायरेक्शन कितनी है, दूसरे केस में आई है जीरो जीरो टू, तो ये दो पॉसिबिलिटीज आ जाएंगी, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन मैच कर रहा है अपने पास, ए ऑप्शन मैच कर रहा है इसमें। हाँ भाई कोई दिक्कत? चलो और बताओ, वन टू इलेवन में किसी का कुछ बचा हो तो। गीतांजलि भाई सिक्सटीन्थ करते हैं अभी, पहले वन टू इलेवन वही पेज के साथ कर लो, फिर ऐसे रैंडम बोलोगे तो फिर उम्मीद करे इलेवेंथ।
इलेवेंथ में बोला हुआ है consider the lines x upon two equal to y upon three equal to z upon five and x upon one y upon two और z upon three. Then the equation of the line which bisects the angle between the lines is, कौन से पार्ट में डाउट है भाई तेरा, ए बी या सी? ये सारे डाउट हैं। ये कह रहे विजुअलाइजेशन फॉर सी। विजुअलाइज तो क्या करेगा, मतलब क्या फिगर की बात कर रहे हैं? अगर फिगर की बात करें तो भाई देख ऐसा होगा कि यहाँ पर एक प्लेन होगा, इस प्लेन में एल वन लाइन आ रही होगी, कहीं पर एल टू लाइन आ रही होगी। तो मुझे इसके परपेंडिकुलर एक लाइन चाहिए जो एक तो ओरिजिन से पास करे, पहली बात। एक मिनट रुको, मैंने थोड़ी गड़बड़ कर दी। ओरिजिन इन्हीं के प्लेन में लाई करेगा, एक्चुअली इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन ही होगा, तो ओरिजिन से पास करे और इन दोनों लाइंस के परपेंडिकुलर हो। तो बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि जो एल लाइन जो रिक्वायरमेंट है, जो अननोन लाइन है जो फाइंड करनी है अपने को, वो एल लाइन अगर एल वन एल टू दोनों के परपेंडिकुलर है तो मतलब वो two i cap plus three j cap plus five k cap इसके, और i cap plus two j cap plus three k cap, L two की जो डायरेक्शन है दोनों के परपेंडिकुलर होगी। तो अगर मैं इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट कर दूँ तो उससे किसकी डायरेक्शन आ जाएगी, एल की, क्योंकि वो इसके भी परपेंडिकुलर है, इसके भी परपेंडिकुलर है। अगर उस लाइन को मैं जीरो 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 से पास करवा दूँगा तो लाइन की इक्वेशन आ जाएगी। कर लेगा भाई, ठीक है। तो मैं मान के चल रहा हूँ वन टू इलेवन हो चुके हैं, अगर किसी का हो तो चलो बता देना। नेक्स्ट जो है अपने पास ट्वेल्व से लेकर ट्वेंटी फोर, इसमें जो डाउट्स हों वो बता दो। जैसे उसका तो आया था एक सिक्सटीन्थ, सिक्सटीन्थ में angle between the pair of lines x minus two upon one equal to y minus one upon five, z plus three upon minus three, x plus one upon minus one. हमसे पूछ रहे हैं इनके बीच में जो एंगल बन रहा है वो बताओ। सबका ही मैच नहीं कर रहा क्या इसमें? दो लोगों का तो आया भाई, बाकी लोगों की भी दिक्कत है आंसर की इसमें। सबका ही गलत आ रहा है तो फिर गलत ही होगा फिर तो।
करके देख लेते हैं, चलो कितना आएगा, minus one plus forty minus twelve, पच्चीस और छब्बीस और नौ कितना होता है, पैंतीस, ठीक है ना। ये कितना आ जाएगा, सिक्सटी फोर और सिक्सटीन एट्टी, एट्टी वन आ जाएगा। ये कोस थीटा है तो कोस थीटा की वैल्यू आ जाएगी twenty seven upon nine root thirty five, तो ये आ जाएगा three upon root thirty five. तो थीटा होगा cos inverse three upon root thirty five, और ऑप्शन में है नहीं, ठीक है, फिर गलत है फिर, ठीक है भाई, क्वेश्चन गलत है, मतलब क्वेश्चन तो सही है, ऑप्शंस गलत है, ये आंसर आ जाएगा। और बताओ बारह से चौबीस के बीच में। सार्थक का है बारह नंबर। इसमें भाई तो ऐसे कह रहे हैं कि तीन लाइंस हैं और तीनों लाइंस अपने पास कंकरेंट हैं। जैसे लाइंस हैं क्या, X upon one, Y upon two, Z upon three, equal to मान लेते हैं लेमडा। तो मैं यहाँ से अगर पॉइंट की बात करूँ तो पॉइंट आ जाएगा लेमडा, टू लेमडा और थ्री लेमडा, ठीक है। और दूसरा है अपने पास x minus one upon three equal to y minus two upon minus one और z minus three upon four. इसको मान लेते हैं कुछ के के बराबर, या के पहले से दिया हुआ है, के दिया हुआ है तो कुछ और मान लेते हैं, कुछ अल्फा मान लेते हैं। तो यहाँ से पॉइंट आ जाएगा three alpha plus one minus alpha plus two four alpha plus three. अगर लाइंस कंकरेंट हैं तो इसका मतलब L one line, L two line और एल थ्री लाइन, तीनों लाइंस एक ही पॉइंट से पास कर रही होंगी। तो इनका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन क्या होगा, सेम होगा। तो पहले एल वन और एल टू का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकाल रहे हैं तो उनका सब कुछ बराबर होगा। पहली बात तो उनका एक्स कोऑर्डिनेट बराबर होगा, फिर उनका वाई कोऑर्डिनेट जो है वो भी बराबर होगा। यहाँ से लेमडा उठाकर यहाँ पुट करेंगे तो six alpha plus two equal to minus alpha plus two, alpha की वैल्यू आ गई जीरो, अल्फा जीरो है तो लेमडा वन होगा, अपने पास पॉइंट आ जाएँगे। लेमडा को वन पुट करेंगे तो वन टू थ्री आएगा। एक बार कोई गलती ना हो, क्वेश्चन में कुछ गड़बड़ ना हो, ये चेक करने के लिए अल्फा को भी जीरो पुट कर लेते हैं, हालाँकि जीरो जरूरत है नहीं, वन टू थ्री सेम आ गया। तो दोनों लाइंस वन टू थ्री से पास कर रही हैं। अब तीसरी जो लाइन है L three, x plus K upon three equal to Y minus one upon two equal to Z minus two upon H. तो ये वाली लाइन भी वन टू थ्री से पास करेगी, तो वन टू थ्री सेटिस्फाई कर देते हैं। तो ये बन जाएगा one plus K upon three, two minus one upon two यानी वन बाई टू, और जेड के साथ आ जाएगा टू अपॉन एच। एक बार इस हिस्से को सोल्व करना के आ जाएगा, इस हिस्से को सोल्व करना एच आ जाएगा, हो जाएगा।
बोलो भाई जल्दी, कोई दिक्कत है कि इसमें किसी को? और कोई क्वेश्चन बचा हुआ इस पेज पर? अच्छा मैंने कोई एक गड़बड़ करके यहाँ पर वो, अच्छा ठीक है, यहाँ पर वन आएगा भाई, ठीक है। कुछ बच्चों का है फोर्टीन्थ, फोर्टीन्थ में लिखा हुआ है line with direction cosines proportional to two one two meets each of the lines x minus y plus a equal to z, sorry x equal to y plus a equal to z and x plus a equal to 2y equal to 2z। हमें बोला हुआ है कि हमारी लाइन जो है इन दोनों को मीट कर रही है, तो एक काम करते हैं, इस लाइन पर एक पॉइंट मान लेते हैं, x को मान लिया लेमडा, तो y प्लस ए भी लेमडा होगा, उसकी वैल्यू आ जाएगी लेमडा माइनस ए, z की वैल्यू लेमडा। यहाँ पर x कोऑर्डिनेट मान लेते हैं k, तो y कोऑर्डिनेट कितना आ जाएगा, k plus A upon two आ जाएगा, सही कह रहा हूं मैं? हाँ सही है। और z कोऑर्डिनेट भी कितना आ जाएगा, k plus A upon two. तो एक्चुअली हो क्या रहा था, यहाँ पर हमारे पास एल वन लाइन थी, यहाँ पर हमारे पास एल टू लाइन थी, यहाँ पर एक लाइन एल है जो फिलहाल हमें पता नहीं है, और वो लाइन एल यार के दिया हुआ है क्या, एक मिनट रुको, फिर अल्फा के टर्म्स में मान लेना भाई इसको, के पहले से दिया हुआ है, alpha plus alpha alpha plus A upon two, alpha plus A upon two. तो हमारे पास एल वन एल टू दो लाइन है, एल लाइन आकर इस तरीके से इंटरसेक्ट कर गई, ये मान लेते हैं ए पॉइंट, ये बी पॉइंट, दो पॉइंट पर इंटरसेक्ट कर रही है और उनके कोऑर्डिनेट्स हमने निकाल लिए एल वन एल टू की इक्वेशन से। अब जो डायरेक्शन एल लाइन की है वही same direction A B vector की होनी चाहिए या बी ए वेक्टर की होनी चाहिए। तो ए बी वेक्टर की डायरेक्शन निकाल लेते हैं, वो कितनी आएगी, लेमडा माइनस अल्फा, साथ में आएगा lambda minus A minus alpha plus A by two, और साथ में आएगा lambda minus alpha plus A by two, ये आएगा। और ये डायरेक्शन हमें दी कितनी हुई है, टू वन और टू, ये दी हुई है। इनको मैच करवा देंगे प्रोपोर्शनल करके, वहां से अपने पास वैल्यू आ जाएगी। कर लोगे भाई? बाकी मैंने सवाल कोई और ही पढ़ लिया शायद, कि किसी और सवाल में दिया होता। चलो बताओ ये हो जाएगा या नहीं? क्लियर है?
इसके बाद किसी का है नाइनटीन्थ क्वेश्चन। जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर ना हो तो व्हाट्सएप कर देना, जरूरी नहीं है बता दिया तो मतलब हमेशा हो ही जाएगा। कुछ कैलकुलेशन अगर आगे नहीं बैठ रही कुछ तो बता दिया करो, व्हाट्सएप भेज दिया करो। नाइनटीन्थ में हमें बोला हुआ है कि the locus represented by X Y plus Y Z equal to zero is, तो यहाँ से वाई कॉमन ले लेंगे, x plus z equal to zero आ जाएगा। तो दो नंबर का मल्टीप्लाई जीरो है तो या तो वाई जीरो होगा या फिर एक्स प्लस जेड जीरो होगा। तो अगर लीनियर इक्वेशन हो एक्स वाई जेड में और उसको इक्वल टू जीरो कराओ तो हमें ये तो पता ही है कि क्या रिप्रेजेंट करेंगे, प्लेन्स को रिप्रेजेंट करेंगे। तो लोकस आ जाएगा टू प्लेन्स। अब हमसे ये भी बोला, बोला गया है कि प्लेन्स जो हैं वो परपेंडिकुलर हैं या पैरेलल हैं, तो वो भी पता कर लेते हैं। अगर y इक्वल टू जीरो की डायरेक्शन की बात करेंगे तो ये इसकी डायरेक्शन आएगी जे कैप, और x प्लस जेड की बात करेंगे तो इसकी डायरेक्शन आएगी i cap plus k cap. तो J cap I cap plus k cap, अगर इनका डॉट प्रोडक्ट किया जाए तो वो जीरो आएगा। तो इसका मतलब दोनों के नॉर्मल वेक्टर्स परपेंडिकुलर है, या कह लेंगे दोनों प्लेन्स परपेंडिकुलर हैं। तो आंसर आ जाएगा a pair of perpendicular lines, D option. और बताओ जल्दी से। Seventeenth, the shortest distance between the z axis and the line. तो एक तो जेड एक्सिस है ही अपने पास, दूसरी लाइन ये है, इनको सोल्व करके हमें लाइन की इक्वेशन निकालनी आती है, वो मैं मानकर चल रहा हूँ आती है। कितने तरीके होते हैं, दो तीन तरीके होते हैं अपने पास अलग अलग। या तो प्लेन्स की डायरेक्शन का क्रॉस प्रोडक्ट कर दें तो लाइन की डायरेक्शन आ जाएगी। एक पॉइंट हम निकाल लेंगे, जैसे z को जीरो पुट कर दिया, z को जीरो पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, x plus y equal to three. यहाँ पर z को जीरो पुट करेंगे तो two x plus three y equal to four. Solve करेंगे क्या आएगा, टू एक्स कटेगा, two y minus y, six minus four two, तो वाई आ जाएगा माइनस टू, यहाँ से एक्स आ जाएगा फाइव। तो पहला पॉइंट तो अपने पास आ गया फाइव माइनस टू और जीरो, लाइन के ऊपर लाई करने वाला। ऐसे ही अगली बार z को वन पुट कर देंगे, z को वन पुट कर देंगे तो x plus y equal to में आ जाएगा वन और two x plus three y equal to में आ जाएगा जीरो। तो यहाँ से सोल्व करेंगे तो टू एक्स वो कटेगा, two y three y minus y equal to आ जाएगा टू, यानी y equal to minus two, x आ जाएगा थ्री। तो यहाँ से पॉइंट आया थ्री माइनस टू वन। दो पॉइंट आगे, इनसे ज्वाइन करने वाली लाइन की इक्वेशन हम बता सकते हैं।
वो आ जाएगी अपने पास x minus x one upon x two minus x one, वो आ जाएगा two, y minus y one upon y two minus y one, वो आ जाएगा zero, z minus z one upon z two minus z one minus one. Line आ गई। दूसरी लाइन अपने पास क्या है, जेड एक्सिस। जेड एक्सिस की इक्वेशन हम जानते हैं, दो लाइन है, उनकी इक्वेशन अपने को पता है। मोस्ट प्रोबेबली स्क्यू लाइंस आ रही होंगी क्योंकि शॉर्टेस्ट डिस्टेंस पूछा हुआ है। तो क्या बता रहा था मैं, हम्म, तो वो आ जाएँगी। तो स्क्यू लाइंस के बीच में जो डिस्टेंस का फॉर्मूला है अपने को वो पता है। वो फॉर्मूला सा जो होता है कि दो पॉइंट लो ए और बी, उनसे एक वेक्टर लिखो, फिर डॉट प्रोडक्ट दोनों की जो डायरेक्शन है उसका क्रॉस प्रोडक्ट अपॉन में एम क्रॉस एन का ही मोड़ आ जाता है। हाँ भाई रिजुल कर लेगा या करके दूं? ठीक है। और 12 से 24 के बीच में हो किसी का? बाकी अगर है भी तो बाद में डिस्कस कर लेंगे, मेरी भी क्लास अभी इसके बाद 21 वाला करवा देता हूँ। A variable plane passes through a fixed point 1 2 3, ठीक है। The locus of the foot of perpendicular drawn from the origin to this plane is, तो यहाँ पर बोला हुआ है कि ओरिजिन है 0 0 0 है, इससे इस प्लेन पर जो परपेंडिकुलर गिराया गया है इसके फुट का लोकस चाहिए अपने को। तो इसके कोऑर्डिनेट्स पता नहीं, हमें मान लेते हैं ए बी सी है जो वेरिएबल पॉइंट है जिसका लोकस हमें निकालना है। तो अब अगर ये सब कुछ हमें दिया हुआ है तो मैं इस प्लेन की इक्वेशन बता सकता हूँ। कैसे? क्योंकि मुझे इतना तो पता है ना कि ओरिजिन से जब एबीसी को ज्वाइन कर रहे हैं तो वो प्लेन के परपेंडिकुलर लाइन आ रही है, तभी तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर आएगा। तो मैं प्लेन का नॉर्मल वेक्टर बता सकता हूँ, A minus zero A I cap, B minus zero B J cap, C minus zero C K cap, इतना बता सकते हैं। प्लेन पर लाई करने वाला हम पॉइंट भी बता सकते हैं एबीसी। तो अगर प्लेन की इक्वेशन लिखनी हो तो A into x minus A Cartesian में लिखें, B into x minus B plus C into x minus C equal to zero आएगी। ठीक है, जब नॉर्मल पता हो और पॉइंट पता हो। अब हमारा जो प्लेन है वो वन टू थ्री से पास कर रहा है, तो वन टू थ्री को सेटिस्फाई करेगा। यहाँ पर वाई आएगा, यहाँ पर जेड आएगा, इक्वल टू जीरो। ठीक है, अब यहाँ पर इकलौते वेरिएबल क्या आ रहे हैं, ए बी और सी आ रहे हैं, और उसी का लोकस हमें फाइंड करना था। तो लोकस फाइंड करते वक्त अब ए को रिप्लेस कर देंगे एक्स से, बी को रिप्लेस कर देंगे वाई से, और सी को रिप्लेस कर देंगे जेड से। तो एक्स वाई जेड में एक इक्वेशन आ जाएगी, वही हमारा लोकस होगा, हो जाएगा।
हाँ भाई गीतांजलि हो ही गया। पहली बात तो कुछ खास करना नहीं है, एक्सपेंड करना है। मैं लिख ही देता हूँ, जैसे A into minus A minus A square, तो ये आ जाएगा एक्स स्क्वायर, यहाँ से आएगा Y square, C into minus C minus C square मतलब जेड स्क्वायर, माइनस से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ साथ साथ, ए आएगा माइनस से मल्टीप्लाई करके माइनस एक्स, टू बी आएगा माइनस से मल्टीप्लाई करके माइनस का टू वाई, और थ्री सी आएगा माइनस से मल्टीप्लाई करके माइनस का थ्री जेड। रिप्लेस कर दिया और ये आंसर आ गया, मतलब ए ऑप्शन। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीक जब भी क्लास होगी, टाइम टेबल मैं भी देखूंगा, शायद ट्यूसडे को होगी मोस्ट प्रोबेबली, जो भी है जब भी है। तो जेईई मेन ऑब्जेक्टिव जितने बचे हुए हैं, और उसके बाद ऑब्वियसली जेईई एडवांस्ड ऑब्जेक्टिव। अगर कोई तुम में से ऐसा है जो रैंडम करता है उठा उठा के, जो अच्छा लगता है पहले वो वाला, तो भाई अपना पहली बात तो कर ही नहीं होंगे, काफी अपने पीछे चल रहे हैं। अच्छा थर्टी एट क्वेश्चन है इसमें, तो जेईई एडवांस के वो पेज वाइज ही डिस्कस करूंगा मैं, तो उसी ऑर्डर में एटलीस्ट कर लेना, ठीक है। प्रोबेबिलिटी कितना हो गया तुम्हारा, पूरा होने वाला है क्या हुआ? सर से तो बात हुई, टाइम हो गया थोड़ा सा। कितना हो चुका है तुम्हारा प्रोबेबिलिटी? एक दो क्लासेस बची हैं, ऑलमोस्ट डन है, ठीक है, कोई बात नहीं, हो जाएगा, डिस्कस तो हो ही जाएगा। तो इतना करा ना, डिस्कस करेंगे।